बिग बॉस की घर में कोई अफेयर ना हो ऐसा तो भला कभी हो ही नहीं सकता इस सीजन में कई कंटेस्टेंट के बीच अफेयर देखने को मिल रहे हैं लेकिन इस से पहले उनकी लव लाइफ कैसी थी? चलिए आपको इस पैकेज में बताते हैं अब्दू रोसिक सबसे पहले बात करते हैं अब्दू रोसिक की जो इस वक्त शो की चान बने हुए हैं अब्दू जो की निम्रित के काफी क्लोज है उन्होंने एक इंटर्व्यू में बताया था कि वो किसी को डेट कर रहे है बिग बॉस के घर में भी अब्दू ने कहा था कि पहले उनकी गल्फरिंट थी जो बाद में उन्हें छोड़ कर चली गई टीना दत्ता शो के अंदर टीना दत्ता बले ही रोमेंस करती नसर आ रही हो लेकिन इससे पहले वो कहीं रिलेशन्शिप में रह चुकी है वो सुपर्वाइसिंग प्रिवड्यूसर महेश कुमार जायसवाल को डेट कर चुकी है इसके अलावा वो बिजनस्मेन परेश महता के साथ भी रिलेशन्शिप में थी शालीन भनोट टीन अदत्ता की साथ रोमेंस करने वाले एक्टर शालीन भनोट तलाक्शुदा है उन्होंने एक्टरिस दिलदीत कौर से शादी की दोनों का एक बेटा भी है दलजीत ने शालीन पर कई इलजाम लगाये थे MC स्टैन MC स्टैन का रिलेशन्शिप को काफी चर्चा में रहा था उन्होंने अपनी गल्फरेंट के साथ ब्रेकप के बाद ऐसी गंदी हरकत की जिससे उनकी इमेज खराब हो गई थी दरसल ब्रेकप के बाद MC स्टैन ने अपनी गल्फरेंट का पता अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर कर दिया था जिसके बाद कई वैंस उनके घर जा पोचे प्रियंका अंकित प्रियंका अंकित के बीच की कैमेस्ट्री तो बिग बॉस में साफ दिखाई देती है हाला कि कयास ये भी लगाय जा रहे थे कि ये पहले ही रिलेशन्शिप में थे गौतम विच गौतम विच भले ही सौंदरिया के साथ रोमेंस करते दिखे हो लेकिन उनकी शादी हो चुकी है उनका तलाग भी हो चुका है वो अपनी परसनल लाइफ को काफी प्राइविट रखते हैं इसलिए ये खबर सामने नहीं आई शिफ ठाकरे शिफ एक्ट्रेस वीना जगताब को डेट कर चुके है वीना ने शिफ के नाम का टैट्यू भी बनवाय था लेकिन अब इनका ब्रेक अप हो चुका है वीना ने शिफ एक्ट्रेस वीना जगताब कर चुके है नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टरग्राम को फॉलो, फेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले